प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। प्यारे विद्यार्थियों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को वार्षिक परीक्षा 2022 कक्षा ग्यारहवीं फिजिक्स विषय का क्वेश्चन पेपर बताने वाला हूं। तो इसलिए जितने भी विद्यार्थी इस वीडियो को देख रहे हैं जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे और साथ ही बेल आइकन को जरूर दबा लेंगे, जिससे कि प्यारे विद्यार्थियों आप सभी को हमारे द्वारा अपलोड होने वाले वीडियो बराबर मिलते रहे। तो प्यारे विद्यार्थियों चलिएगा आगे बढ़ते हैं, देखते और समझते हैं कि आपकी वार्षिक परीक्षा पेपर 2022 कक्षा नौवीं कक्षा ग्यारहवीं फिजिक्स विषय का क्वेश्चन पेपर आपका कैसा आएगा, कितने प्रश्न इसमें से पूछे जाएंगे। तो प्यारे विद्यार्थियों आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है <clears throat> तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे कि प्यारे विद्यार्थियों आप सभी को हमारे द्वारा अपलोड होने वाले वीडियो बराबर मिलते रहे। तो प्यारे विद्यार्थियों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि आपकी वार्षिक परीक्षा 2022 कक्षा ग्यारहवीं फिजिक्स विषय का क्वेश्चन पेपर आपका कैसा आने वाला है, कितने सारे प्रश्न इसमें से आपसे परीक्षाओं में पूछे जाएंगे। तो प्यारे विद्यार्थियों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर बताने वाला हूं। तो इसलिए जितने भी दोस्त इस वीडियो को देख रहे हैं, जितने भी विद्यार्थी इस वीडियो को देख रहे हैं, सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे और साथ ही बेल आइकन को भी जरूर दबा लेंगे, जिससे कि प्यारे विद्यार्थियों आप सभी को हमारे द्वारा अपलोड होने वाले वीडियो बराबर मिलते रहे। तो चलिए प्यारे विद्यार्थियों बढ़ते हैं आगे, देखते और समझते हैं कि आपकी वार्षिक परीक्षा पेपर कक्षा ग्यारहवीं फिजिक्स विषय का क्वेश्चन पेपर आपका कैसा होगा, कितने सारे प्रश्न आपसे परीक्षाओं में इसमें से पूछे जाएंगे। वन बाई वन करके दोस्तों मैं आप सभी को पूरा का पूरा सॉल्यूशन यहाँ पर प्रोवाइड करवाने वाला हूँ। तो इसलिए सभी लोग ध्यान देंगे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे और साथ ही बेल आइकन को जरूर दबा लेंगे। तो वैसे तो कक्षा ग्यारहवीं के सभी विद्यार्थियों की तैयारी बहुत अच्छे से हो गई होगी, सब कुछ आपने अच्छे से नोट करके परीक्षाओं में लिखने की तैयारी अच्छे से कर ली होगी। और दोस्तों अब आगे आपको डर ये सता रहा होगा कि आपका फिजिक्स विषय का क्वेश्चन पेपर कैसा आएगा। तो चलिए देखते हैं, आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि आपका फिजिक्स विषय का क्वेश्चन पेपर आपको कैसा देखने को मिलेगा। तो देखिएगा दोस्तों यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखा गया है कक्षा ग्यारहवीं परीक्षा 2021-22 फिजिक्स भौतिक विज्ञान विषय का। थोड़ा सा धुंधला जरूर है पर इतना भी नहीं है कि आप इसको पढ़ ना सको, आप दोस्तों इसको आसानी से पूरा पढ़ समझ सकते हो। तो देखिएगा आपका जो क्वेश्चन पेपर होगा वो इस प्रकार का आपको परीक्षाओं में देखने को मिलेगा, पूरा का पूरा आप इस जगह से पूरा देख के नोट इसको कर सकते हो। और जो आपका क्वेश्चन पेपर होगा वो मैक्सिमम मार्क 80 नंबर का क्वेश्चन पेपर आपका होने वाला है और समय मिलेगा आपको तीन घंटे का। और उसी के नीचे दोस्तों आप पूरा का पूरा ये देख सकते हो, हिंदी और इंग्लिश वर्जन में पूरा क्वेश्चन पेपर आपको अपना देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको पूरे के पूरे निर्देश पढ़ लेने हैं और समझ लेना है। और मैं आपको बता दूं दोस्तों कि ये आपका जो क्वेश्चन पेपर है यहाँ पर स्पष्ट लिखा है चौहत्तर ग्यारह ए, यानी कि ये ए वाला सेट है पूरा का पूरा, जिसको आप पूरा देख सकते हो। तो चलिए इसको हल करते हैं और देखते हैं कि आपको किस प्रकार से इसका पूरा सॉल्यूशन बनाना है।
तो प्यारे दोस्तों, आप इस जगह से देख पा रहे हो, सर्वप्रथम आपसे क्वेश्चन नंबर एक में सही विकल्प पूछे जाएंगे। तो जो सही विकल्पों की संख्या होगी वो एक गुणा सात नंबर में आपसे सही विकल्प पूछे जाएंगे। तो चलिएगा वन बाई वन करके सही विकल्पों को हल करते हैं और देखते हैं कि आपका वार्षिक परीक्षा पेपर कक्षा ग्यारहवीं हिंदी विषय का, ये फिजिक्स विषय का क्वेश्चन पेपर का हल आपका किस प्रकार से बन के तैयार होने वाला है। तो क्वेश्चन नंबर वन दिया गया का रैखिक आवेश घनत्व का मात्रक होता है। तो दोस्तों इसका मात्रक क्या होता है? तो ये होता है कूलोम। इसके ऊपर आपको चिन्ह लगा लेना है। और उसी के नीचे अगला दिया गया है एक गोली चालक की धारिता का सूत्र है। तो खा नंबर का जो क्वेश्चन दिया गया है इसका राइट आंसर दो वाला हो जाएगा। इसके ऊपर आपको चिन्ह लगा लेना है। और चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे के प्रश्न के उत्तर भी देखते हैं। तो यहाँ पर गा नंबर का दिया गया अतिचालक पदार्थ की चालकता होती है। तो गा नंबर का जो क्वेश्चन दिया गया है इसका राइट आंसर हो जाएगा अनंत होती है। क्वेश्चन नंबर घा दिया गया किसी चालक तार का प्रतिरोध ताप बढ़ने पर क्या होता है। तो घा नंबर का जो क्वेश्चन दिया गया ना इसका राइट आंसर आ जाएगा बढ़ता है। इसके ऊपर आपको चिन्ह लगा लेना है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे दोस्तों आप इस जगह पर देख पा रहे हो अणा नंबर का क्या क्वेश्चन दिया गया, इस जगह से आप इसको देख पा रहे हो। यहाँ पर लिखा है धारा के चुंबकीय प्रभाव को सबसे पहले देखा था। धारा के चुंबकीय प्रभाव को सबसे पहले किसने देखा था दोस्तों, ये आपको बताना है। तो ये आपसे अणा नंबर में पूछा जाएगा। तो इसका दोस्तों राइट आंसर और ये हो जाएगा, इसके ऊपर आपको चिन्ह लगा लेना है। और उसी के नीचे दोस्तों अगला यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा चार नंबर का एक आदर्श वोल्ट वोल्टमीटर का प्रतिरोध होना चाहिए। तो चार नंबर का जो क्वेश्चन दिया गया है इसका राइट आंसर आपका चौथा वाला हो जाएगा। इसके ऊपर आपको चिन्ह लगा लेना है। अब चलिए लास्ट वाला देखते हैं इसका कि उसका आंसर क्या होगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर इसका छः नंबर वाला दिया गया है, केवल एक प्रतिमान आवेश उत्पन्न करता है। तो देखिएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो छः नंबर का जो दिया गया है इसका राइट आंसर हो जाएगा विद्युत क्षेत्र एवं चुंबकीय क्षेत्र दोनों। इसके ऊपर आपको चिन्ह लगा लेना है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर दो के उत्तर को देखते हैं। तो दोस्तों आप देख पा रहे हो क्वेश्चन नंबर दो में आपसे रिक्त स्थानों की पूर्ति पूछी जाएगी। तो रिक्त स्थानों की पूर्ति भी हम करके देख लेते हैं। पहला दिया गया परिपथ में प्रेरित धारा परिवर्तक के कारण होती है। तो देखिएगा दोस्तों इसमें आपको लिख लेना चुंबकीय फ्लक्स। क्या लिख लेना है? चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स इसमें आपको लिख लेना है फ्लक्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब अगला देखते हैं। तो अगला दिया गया है इस जगह पे आप देख पा रहे हो आदर्श प्रेरक का ओमिक प्रतिरोध होता है। तो खा नंबर का जो दिया गया है इसका राइट आंसर हो जाएगा शून्य। कितना होता है ये? शून्य होता है। तो इस जगह पर आपको शून्य लिख लेना है। चलिए अब अगला देखते हैं। तो अगला दिया गया दिष्ट धारा की आवृत्ति होती है। तो गा नंबर का जो दिया गया है इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसमें भी आपको शून्य लिख लेना है। दिष्ट धारा की आवृत्ति भी कितनी होती है? शून्य होती है। तो इस जगह भी आपको शून्य लिख लेना है। क्वेश्चन नंबर घा दिया गया, यहाँ पर आप देख पा रहे हो ट्रांसफार्मर के सिद्धांत का कार्य करता है। तो घा नंबर का जो क्वेश्चन दिए दिया गया दोस्तों इसमें आपको लिख लेना अन्योन्य प्रेरणन। क्या लिख लोगे आप इसमें? अन्योन्य प्रेरण। तो इस जगह पे आपका ये आ जाएगा अन्योन्य प्रेरण सिद्धांत पर ट्रांसफार्मर कार्य करता है। अगला दिया गया है यहाँ पर विद्युत चुंबकीय तरंगे तरंगे होती है। तो अणा नंबर का जो क्वेश्चन होगा दोस्तों, इसमें आपको लिख लेना अनुप्रस्थ। कैसी तरंगे होती है? अनुप्रस्थ तरंगे होती है। तो इस जगह पे आपको अनुप्रस्थ लिख लेना है। और इसी के अलावा दोस्तों अगला दिया गया है भूस्थायी उपग्रह का आवर्तकाल घंटे होता है। तो चार नंबर का जो क्वेश्चन दिया गया है इसमें आपको दोस्तों 24 घंटे लिख लेना है। और अगला दिया गया है यहाँ पे आप देख पा रहे हो हीरे का चमकना परिवर्तन की घटना है। तो हीरे का चमकना किस परिवर्तन की घटना है दोस्तों ये आपको बताना। तो देखिएगा इसका राइट आंसर आ जाएगा पूर्ण आंतरिक। क्या आ जाएगा इसका राइट आंसर? पूर्ण आंतरिक परिवर्तन की घटना है। तो इस जगह पे आपको पूर्ण आंतरिक यहाँ पे लिख लेना है। तो देखिएगा दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्नों के उत्तर देखते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन में आपको देखने को मिलेगी सही जोड़ी। सही जोड़ी का मिलान आपको क्वेश्चन नंबर तीन से करना है। तो देखिएगा क्वेश्चन नंबर तीन से हम सही जोड़ी का मिलान करते चले। स्वप्रेरण का एसआई मात्रक तो ये आ जाएगा हेनरी, और उसी के नीचे खा नंबर दिया गया है इसकी जोड़ी इससे मिल जाएगी। और गा नंबर जो दिया गया है इसकी जोड़ी आपकी चौथे नंबर से मिलान कर लेनी है। और घा नंबर का जो दिया गया है घा नंबर की जोड़ी आपको तीसरे से मिलान कर लेनी है। और आणा नंबर का जो दिया गया है इसकी जोड़ी का मिलान आपको छठे नंबर से कर लेना है। और इसके अलावा चार नंबर का जो दिया गया है चार नंबर की जोड़ी का मिलान आपका सातवें से हो जाएगा और इस जोड़ी का मिलान आपका इससे हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आपको पूरा का पूरा जोड़ी मिलान कंप्लीट कर लेना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर चार को देखते हैं। देखिए यहाँ से क्वेश्चन नंबर चार में आपसे पूछा जाएगा प्रत्येक का एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर दीजिए। तो चलिए इनके उत्तर भी देख लेते हैं कि किस प्रकार से आपको इनके उत्तर तैयार करके लिखना है। तो पहला दिया गया है धातुओं के लिए ऊर्जा अंतराल का मान बताइए। तो धातुओं के लिए ऊर्जा अंतराल का मान कितना है? तो ये है शून्य। इस जगह पे आपको शून्य लिख लेना है। अगला देखते हैं तो अगला दिया गया है सोलर सेल में ऊर्जा का रूपांतरण क्या होता है। तो खा नंबर का जो दिया गया है इसका राइट आंसर हो जाएगा सौर ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में। किसमें रूपांतरण होता है? इसमें होता है सौर ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण होता है। तो आप इस जगह पे ये लिख लीजिएगा। चलिए अब अगला देखते हैं बुलियन सूत्र y बराबर ए प्लस बी के द्वारा कौन सा लॉजिक काम करता है। तो देखिएगा कौन सा लॉजिक गेट प्रदर्शित होता है। तो गा नंबर में आपको क्या लिख लेना है, नॉर गेट का कौन सा होता है इसमें, इसमें आपको लिख लेना नॉर गेट, नॉर गेट आपको इस जगह पे लिख लेना है। अगला देखते हैं घ नंबर का दिया गया है। घ नंबर में आपको क्या लिखा है, विकिरण की ऊर्जा तथा आवृत्ति में संबंध लिखिए। तो घ नंबर का जो दिया गया है ना दोस्तों, इस जगह पे आपको क्या लिख लेना है, तो इस जगह पे आ जाएगा आपका A is equal to H U. क्या आ जाएगा? E is equal to H U. इसका राइट आंसर ये हो जाएगा। अगला देखते हैं आड़ा नंबर वाला, कार्यफलक तथा दहली तरंगों के संबंध में लिखिए। तो आड़ा नंबर का जो दिया गया है दोस्तों यहाँ पर, इसमें आपको क्या लिखना है ये भी आप देख लीजिएगा। यहाँ पे आपको लिखना है W is equal to H C, H C और इस तरह से ये उल्टा जैसा वाई बना के आपको यहाँ पे लिखना है <clears throat> और यहाँ पे आपको जीरो लिख लेना है। तो ये हो चुका है। चलिए अब अगला देखते हैं, चार नंबर का दिया गया लेंस की क्षमता का मात्रक क्या होता है। तो लेंस की क्षमता का मात्रक होता है दोस्तों डायऑप्टर। क्या होता है? डायऑप्टर। तो यहाँ पर आपको ये लिख लेना है। अगला देखते हैं छह नंबर, अपवर्तनांक का मात्रक क्या होता है ये आपको बताना है। देखिएगा दोस्तों अपवर्तनांक का कोई मात्रक नहीं होता है, तो इस जगह पे आपको लिख लेना कोई मात्रक नहीं होता है, कोई मात्रक नहीं होता है। तो इस प्रकार से दोस्तों आपके ये उत्तर तैयार हो जाएंगे। अब चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार के बाद में क्वेश्चन नंबर पाँच का उत्तर। तो दोस्तों आप इस जगह से देख पा रहे हो पूरे के पूरे जो क्वेश्चन यहाँ पर दिए गए हैं हिंदी प्लस इंग्लिश मीडियम के बच्चों के लिए सब कुछ ऐसा कैसे आने वाला है। जैसे कि क्वेश्चन नंबर पाँच में आप यहाँ पे देख पा रहे हो क्या लिखा है, जड़त्व का नियम क्या है, घर्षण बल क्या है, जी एवं जी में अंतर बताइए, ग्रहीता का केपलर का, बिल्कुल पूरी तरह से आप देख पा रहे हो। पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर आपका यही का यही आने वाला है। पूरा वीडियो देखकर जरूर जाइएगा। अगर आपने थोड़ा सा भी वीडियो को मिस किया तो आप काफ़ी चीज़ें यहाँ से भूल जाओगे, आपको कुछ भी समझ में इसमें से आने वाला नहीं है। तो सबसे पहले आप इस जगह से देख पा रहे हो यहाँ पर जो क्वेश्चन दिए गए हैं पूरे के पूरे क्वेश्चन आपको यही के यही परीक्षाओं में आपको देखने को मिलेगा। चाहे तो आप यहाँ से देख पा रहे हो हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों मीडियम का आपका क्वेश्चन पेपर छपा हुआ आपको ऐसा देखने को मिलेगा। इसलिए पूरा वीडियो देखकर जरूर जाइएगा जिससे कि आपको सब कुछ समझ में यहाँ से आ सके। और आगे क्वेश्चन दिए गए, निम्नलिखित को परिभाषित कीजिए, चालन, संवहन, विकिरण। <clears throat> और उसी के नीचे यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो आप लोग इनको भी देखेंगे और इन क्वेश्चन को भी बराबर यहाँ से नोट करते चलेंगे। जैसे कि माध्य मुक्तक में पद के लिए व्यंजक भी उत्पन्न कीजिए, निम्नलिखित की परिभाषा लिखिए, विशिष्ट ऊष्मा, गुप्त ऊष्मा। तो आप सभी लोग इन क्वेश्चन को देखते चलेंगे और यहाँ से इनको नोट भी करते चलेंगे। जैसे कि आप इसी जगह से देख पा रहे हो, आप आवर्तकाल एवं आवर्ती परिभाषित कीजिए और ये क्वेश्चन यहाँ से आपसे इस प्रकार से पूरे पूछे जाएंगे। तो आप सभी के सभी इन क्वेश्चन को यहाँ से नोट करते चलेंगे बराबर, जिससे कि आप सभी की तैयारियाँ अच्छे से हो जाए। आगे आप इस जगह से देख पा रहे हो न्यूटन के गति का द्वितीय नियम सिद्ध कीजिए, तो ये आपको बताना है। और उसी के नीचे ये क्वेश्चन यहाँ से आपसे पूछे गए हैं, देखिएगा एक रोलर को ढकेलने की अपेक्षा खींचना क्यों आसान है। और उसी के नीचे यहाँ पे आप देख पा रहे हो ये क्वेश्चन दिए गए हैं, गुरु ये वाले जो क्वेश्चन दिए गए आप सभी लोग इनको नोट कर लीजिएगा। बिल्कुल आपका जो क्वेश्चन पेपर होगा बिल्कुल आपको परीक्षाओं में इसी प्रकार का क्वेश्चन पेपर देखने को मिलने वाला है पूरा का पूरा। तो आगे आप इन चीज़ों को देख लीजिएगा, पूरी की पूरी चीज़ें आपसे परीक्षाओं में इसी प्रकार से पूछी जाएंगी। तो आप सभी लोग इनको यहाँ से देखेंगे और इनको पूरा का पूरा यहाँ से नोट कर लेंगे। तो दोस्तों देखिएगा, मेरे द्वारा आप सभी को पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर बता दिया गया है। तो इसी प्रकार का क्वेश्चन पेपर आपको पूरा परीक्षाओं में देखने को मिलने वाला है। पूरा का पूरा मेरे द्वारा आप सभी को पूरा क्वेश्चन पेपर बता दिया गया है। तो आगे मैं आपको बता दूं दोस्तों कि आपका जो क्वेश्चन पेपर होगा पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर आपका यही आने वाला है। पर मैं आपको दोस्तों बता दूं कि ये आपके क्वेश्चन पेपर का सेट ए है। अगर आपके पास में सेट ए आता है तो, तो पूरा का पूरा आपको यही क्वेश्चन पेपर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इसी के साथ में मैं आप सभी को वार्षिक परीक्षाओं के लिए शुभकामनाएं देता हूं और इस वीडियो से विदा लेता हूं। नमस्कार।